हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बिल्कुल अच्छे होंगे, अपने अपने घरों में बहुत खुश होंगे, मस्त होंगे और तंदुरुस्त होंगे। हम सब भी बिल्कुल ठीक हैं। मैं Sushma Kuhar S K Vlogs में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स बताइए आप सब कैसे हो, क्योंकि मैं तो यही उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल भले चंगे होंगे, खूब मज़े में होंगे। और परमपिता परमात्मा के चरणों में मैं तो यही प्रार्थना करती हूँ कि परमात्मा आप सभी को एक अच्छी सेहत बख्शे, आप सभी के घरों में खुशियाँ ही खुशियाँ आए। और आज मैं तो अभी नहा धो के और किचन में आई हूँ, क्योंकि सब काम करके और बाद में अगर नहाती और बाल धोती तो काफ़ी लेट हो जाती। और सर्दी का मौसम है, अभी दो तीन दिन पहले ही मुझे सर्दी खांसी हो गई थी, बड़ी मुश्किल से आराम हुआ है। तो सोचा कि कहीं फिर से ठंड ना लग जाए तो पहले ही सुबह सुबह नहा लेती हूँ, बाल धो लेती हूँ, तो दोपहर तक तो बाल सूख जाएंगे। और वैसे मैंने बालों को अच्छे से टॉवल से पोंछ भी लिया है, लेकिन फिर भी देखिए बिल्कुल बहुत मजबूती से मैंने मंडासा मार लिया है, ताकि ना तो पानी गिरे बालों से, क्योंकि चाहे कितने ही अच्छे से पोंछ लो लेकिन फिर भी बालों से थोड़ा-थोड़ा पानी टपकता ही रहता है। तो बालों को मैंने अच्छे से लपेट लिया है। और ये भी है कि अभी खाना बनाऊंगी तो खाना बनाते टाइम पता भी नहीं चलता है खुले बालों में से कब कहाँ पर कोई बाल गिर गया है। तो खाना बनाते टाइम हमें अपने बालों को कभी भी खुला नहीं छोड़ना चाहिए। और आप सबने तो मुझे हमेशा देखा भी होगा कि मैं हमेशा अपने बालों की चोटी बना के रखती हूँ, खुले बाल कभी भी नहीं छोड़ती हूँ। मेरे बाल खुले तभी तक रहते हैं जब तक मुझे कंघी करनी होती है या बाल गीले होते हैं तो थोड़ी सी देर के लिए उनको सुखाना होता है, कोई काम नहीं कर रही होती हूँ। जैसे ही काम करने लगती हूँ बालों को तुरंत बांध लेती हूँ, क्योंकि खुले बालों में हम ये सोचे कि हमारी सुंदरता बढ़ेगी, नहीं, सुंदरता बढ़ने से ज़्यादा नुकसान होता है बालों को भी। और जो हम काम करते हैं जैसे कि खाना ही बनाते हैं, और अगर खाना बनाते टाइम पता भी ना चले, आटा ही लगा रहे उसमें कोई बाल चला गया, रोटी के अंदर पक के और खाने वाले की थाली में पहुंच गया, तो खाने वाले का भी मन बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता है और अपनी भी मेहनत बेकार चली जाती है। इसलिए किचन में तो बालों को कभी भी खुला नहीं छोड़ना चाहिए, बालों को हमेशा लपेट के रखना चाहिए। और अभी सबसे पहले तो अपने लिए चाय बनाऊंगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा ठंड लग रही है। एक कप चाय पीने के बाद फिर अपने काम की स्टार्टिंग करूंगी। और आज सुबह के खाने में तो मन है कि कढ़ी चावल बनाऊंगी, और रेसिपी तो शेयर नहीं करूंगी क्योंकि इसकी रेसिपी पहले ही कई बार शेयर हो चुकी है। तो अपना काम कर लेते हैं, चाय पी लेते हैं, बीच-बीच में जैसा भी होगा आप सबके साथ बात करती रहूँगी।
है राधा नाम आधार, तू जप ले राधे। तेरे जीवन के दिन चार, तू जप ले राधे राधे। है राधा नाम आधार, तू जप ले राधे राधे राधे। रे तेरे जीवन के दिन चार, तू जप ले राधे राधे। तो चाय पीने के बाद अब मैंने अपना सफाई अभियान शुरू कर दिया है और आज स्टार्टिंग बीच वाले रूम से ही की है। यहाँ पर अनुज विशाल की दादी सोती है और इस टाइम पे वो गई है बाहर घूमने के लिए, क्योंकि सुबह दूध पी के नहा के और वो सो गई थी और अभी उठ के और बाहर घूमने के लिए गई है, तो सोचा स्टार्टिंग यहीं से कर लेती हूँ। तो इनका हाथ पोंछने वाला तौलिया यहीं चारपाई पे ही था, तो उसको मैंने धूप में डाल दिया है। और ऐसे ही बेडशीट को मैंने थोड़ा सा झाड़ दिया है कि थोड़ा बहुत कुछ उस पर पड़ा था तो उसको साफ़ कर दिया है। रजाई की मैंने तय नहीं लगाई है क्योंकि अभी आएगी और आते ही फिर से उनको रजाई में लेटना है, तो फिर से रजाई की तय उनको खोलनी है, तो उसको मैंने ऐसे ही छोड़ दिया है। और अभी इस रूम में झाड़ू लगाने के बाद फिर बच्चों वाले रूम में झाड़ू लगा के आऊँगी और बच्चों वाले रूम से लगाने के बाद फिर अपने वाले रूम में मैं झाड़ू लगाने के लिए आ गई हूँ। और ये देखिए यहाँ पर ये भी अपना रजाई में लेटे हुए हैं, ये भी नहा के और वापस से रजाई में घुस गए हैं, क्योंकि घर में काम सिर्फ मुझे ही करना होता है और इनको तो नहाने के बाद कुछ काम होता नहीं है, तो फिर से अपना रजाई में घुस गई हैं। और जब तक खाना बनेगा तब तक तो एक घंटे की नींद आराम से निकाल लेंगे। तो अभी मैं फटाफट झाड़ू लगा देती हूँ। झाड़ू लगाने के बाद फिर मैं खाना बनाने की तैयारी करूँगी। और फ्रेंड्स ये देखिए हमारी प्यारी सी पोती रिया, मैंने इसकी नई जुराबें बनाई थी, तो नई जुराबें पहनने के बाद कितनी मस्ती कर रही है, कितनी खेल रही है। थोड़ी सी इसकी रियल जो बातचीत है वो भी आप सुन लीजिए।
पता नहीं डाल हाँ।
और किसकी पोती है रिया?
दादू की पोती होगी।
सुषमा दादी। हाँ। जब पकड़ लेगी बात में।
हम्म।
बात तो जब पकड़ ले पति।
दे सुषमा दादी।
रिया पति। रिया पति छाड़ी बहुत है भाई।
और
है?
न्यू के पोती।
यही बाकी सही। पति।
पोती।
किसकी पति है?
सुषमा की।
पूरी बोला सुषमा की।
सुषमा की। मैं का बना दे दी बड़े सुथरे पड़ा दिया होते।
वो पोती बहुत बढ़िया पहली था भाई। नहीं किसने पर दी रिया ते मम्मा ने ओए
मम्मा।
नुका दे नुका दादी ने।
पोती।
दादी है।
सुस नुका सुषमा दादी ने।
दादी ने।
दादी है।
हाँ सुषमा दादी ने। जरा।
तो फ्रेंड्स आप हमारी रिया से मिल चुके हैं और आप सबने भी देखा होगा कि आजकल तो रिया बहुत बोलने लग गई हैं और सच में इतनी छोटी सी है, इतनी प्यारी है, जो भी बोलती है ना बहुत अच्छी लगती है। और जो भी हम बड़े बोलते हैं उसी को कैच कर लेती है और सेम टू सेम बोलती है और आजकल तो हर बात को मिनट में पकड़ लेती है। और अभी मैं आई हूँ किचन में, अभी कढ़ी बनने के लिए रख दी है और आज मैं कढ़ी में थोड़ी सी पालक भी डालूँगी, कढ़ी पालक बनाऊँगी। और दूसरे चूल्हे पर मैं अभी पानी साथ के साथ बॉईल करने के लिए रख देती हूँ, क्योंकि एक चूल्हे पर चावल बन जाएँगे, एक चूल्हे पर कढ़ी बन जाएगी, तो साथ के साथ मेरा काम हो जाएगा, नहीं तो फिर काफ़ी टाइम लग जाएगा। और कढ़ी चावल बनाने हो या दाल चावल बनाने हो तब तो ये काम जल्दी से हो जाता है, और जैसे सब्जी काटनी बनानी उसमें ज़्यादा टाइम लगता है। तो आज तो मन था कि लस्सी रखी है तो क्यों ना कढ़ी चावल बनाए जाएं। तो अभी मैंने एक चूल्हे पर कढ़ी बनने के लिए रख दी है, दूसरे पर मैंने चावल बनने के लिए रख दिए हैं। तो अभी ये चावल पकेंगे, तब तक चलिए मैं अभी पोचा लगा लेती हूँ। तो एक चूल्हे पर कढ़ी पक रही है, एक पर चावल पक रहे हैं। दोनों चूल्हे का जो फ्लेम है वो मैंने बिल्कुल लो कर दिया है। और अब लग गई हूँ मैं पोचा लगाने में, क्योंकि अब वो तो धीरे धीरे खाना पकता रहेगा, तब तक मैं पोचा भी लगा देती हूँ, मेरा काम हो जाएगा। और अनुज विशाल की दादी अभी गई हुई है मेरे बड़े वाले जेठ जी के फ्लैट पर, क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया है। अगर सिर्फ बाहर से घूम के आती तो अब तक आ जाती, लेकिन अभी वैसे मैंने फ़ोन करके पूछा भी नहीं है। आइडिया ही है कि काफ़ी टाइम हो गया है, शायद वहाँ पर चली गई होगी, क्योंकि कई बार चली जाती है। तो उनके आने से पहले ही अभी पंखे में मैंने चला दिए हैं, पोचा लगा देती हूँ, साथ के साथ सूख जाएगा।
और एक कमेंट्स आया था कि आप पंखा चला के पोछा लगाते हो तभी तो आपको ठंड लग जाती है। तो फ्रेंड्स क्या करूँ, अगर पंखा नहीं चलाऊँगी तो इन लोगों की तो दो मिनट लगनी है इधर से उधर घूमने में और मेरी करी कराई सारी मेहनत पर पानी फिर जाएगा। इसलिए मैं हमेशा सोचती हूँ कि पंखा चला के और फिर पोछा लगा देती हूँ तो साथ के साथ सूख जाएगा। फ्रेंड्स बाकी सब तो खाना खा के फ्री हो गई हैं, लेकिन मैंने अभी खाना नहीं खाया है क्योंकि मैं तो अभी आटा लगा रही हूँ। गाय माता की दो रोटी बनानी है और उसके बाद मैं खुद खाना खाऊंगी। और अभी सासू माँ आई थी बड़े जेठ जी की फ्लैट से, तो उसने बताया कि रिया को चोट लग गई है, गेट में उसका हाथ आ गया है। तो अभी सब काम से फ्री होने के बाद बड़े जेठ जी के फ्लैट पर जाऊंगी, रिया से मिल के आऊँगी, देख के आऊँगी कि रिया को कहीं ज़्यादा चोट तो नहीं लगी है। अभी ये तो कह रहे थे कि फ़ोन करके पूछ ले, लेकिन मैंने कहा कि नहीं, मैं खुद ही जाऊंगी और देख के आऊँगी कि उसको कितनी चोट लगी है, कहीं ज़्यादा तो नहीं लगी है। तो अभी सब काम से फ्री होके फिर वहाँ पे जाना है और वहाँ से आके काम से फ्री होने के बाद आप सबके साथ बैठकर थोड़ी सी देर बात करूँगी। तो फ्रेंड्स कैसे हो आप सब? बहुत ज़्यादा ठंड हो गई है, शाम के पौने सात बज चुके हैं और बहुत ज़्यादा सर्दी होने लग गई है और मुझे तो कुछ लगती भी हद से ही ज़्यादा है। और अभी भी मैं नीटिंग का ही काम कर रही हूँ। किचन में तो मैं अब साढ़े सात बजे जाऊँगी, आधे घंटे तक और अपना बुनाई का ही काम करूँगी, क्योंकि ये मैंने अपने लिए फुल बाजू कार्डिगन बुनना शुरू किया है। और बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं कि जो कार्डिगन आपने बुनना शुरू किया है उसकी वीडियो डालना शुरू कीजिए। तो फ्रेंड्स ये वीडियो जल्दी ही इसकी डालना शुरू करूँगी, दो या तीन दिन में इसका पार्ट वन आ जाएगा। वैसे मैंने एक वीडियो इसकी बना के कंप्लीट कर ली है, लेकिन अभी डालनी शुरू इसलिए नहीं की है कि थोड़ा सा इसको बना लेती हूँ, नहीं तो फिर एक वीडियो के बीच में दूसरी वीडियो आने तक के काफ़ी गैप हो जाएगा और आप सबको ज़्यादा वेट करना पड़ेगा। इसलिए अभी इसको मैं बैक पार्ट को पहले कंप्लीट करूँगी और फिर मैं इसकी वीडियो डालना शुरू करूँगी। तो फिर एक एक दो दो दिन का गैप आएगा और साथ के साथ आप सबको इसकी वीडियो मिलती रहेंगी और आप सबका प्रोजेक्ट भी साथ के साथ तैयार हो जाएगा। नहीं तो फिर आप थोड़ा सा बुन लोगे और आगे के लिए आपको वेट करना पड़ेगा। इसी वजह से मैंने अभी तक इसकी वीडियो नहीं डाली है, वरना एक वीडियो तो मैंने दो दिन से बना के इसकी कंप्लीट की हुई है और आज रात को भी इसके ऊपर वाले पार्ट की वीडियो मैं शूट करूंगी कि ये डिज़ाइन कैसे बनाना है, कैसे इसको सेट करना है, आर्म होल की कटिंग कैसे करनी है, ये सब मैं आज की वीडियो में शूट करूंगी।
और आज तो मेरे कपड़े भी प्रेस नहीं हो पाए। ये देखिए, आप देख सकते हो पूरा ढेर लगा पड़ा है कुर्सी पे। आधे से ज़्यादा वैसे इसमें तय लगाने वाले हैं और आधे से कम है प्रेस करने वाले। और काम भी मेरा ढाई बजे कंप्लीट हो गया था, लेकिन फिर भी मैं आज प्रेस नहीं कर पाई क्योंकि आज हमारी प्यारी सी पोती रिया को चोट लग गई थी और उसी से मिलने के लिए आज मैं बड़े जेठ जी के फ्लैट पर चली गई क्योंकि मुझे पता चला कि रिया को चोट लग गई है। फिर मेरे से तो रुका ही नहीं गया, मन किया कि जाऊं और एक बार रिया को देख के आऊं कि कितनी चोट लगी है रिया को। और आज रिया की जो है उंगली आ गई गेट के बीच में, काफ़ी चोट लग गई है हमारी लाडली को। जैसे ये उंगली है यहाँ तक कि बिल्कुल नीली हो गई है एक उंगली तो, और नाखून के भी ऐसा हो गया है, बहुत एकदम नीला पड़ गया है। और मुझे तो ऐसा लगता है धीरे धीरे करके ये नाखून उतरेगा और नया आएगा जिस हिसाब से उसको चोट लगी है। लेकिन फिर भी मैं तो परमात्मा का शुक्रिया अदा करती हूँ कि बच गई। उसके दादाजी ने भाग के गेट को पकड़ लिया, वरना इतनी तेज़ हवा में गेट लग रहा था तो अगर दोबारा से लग जाता तो बिल्कुल उंगलियां कट जाती, क्योंकि अगर एकदम से गेट लगता है या दरवाजे के बीच में उंगली आ जाती है तो बड़ों की भी कट जाती है। और ये तो बिल्कुल ही मासूम सी है हमारी प्यारी सी पोती, इतने कच्चे कच्चे से इसके हाथ हैं, बिल्कुल उंगली दूर हो जाती है अगर एक बार फिर से लग जाता तो। लेकिन शुक्र है परमात्मा का कि इतने में ही काम चल गया है, हो जाएगी धीरे धीरे करके ठीक। लेकिन आज हमारी सच में लाडली बहुत रोई, बहुत ज़्यादा दर्द हो गया उसको और मुझे भी बहुत दुख हुआ देख के कि इतनी छोटी बच्ची को इतनी चोट लग गई है। और प्रेस का तो अब मैं कल ही करूँगी। वैसे मैं वहाँ से आ गई थी, पौने चार भी नहीं बजे थे, उससे पहले ही आ गई थी मैं। लेकिन फिर आने के बाद थोड़े से ऑर्डर निकालने थे, काफ़ी सारे बिल आए हुए थे, तो मैंने सोचा कि इनको निकाल के रख देती हूँ, फिर रात को ये पैक कर लेंगे और मैं अपना आराम से बैठ के फिर नीटिंग का काम करती रहूँगी। और प्रेस का तो अब कल ही देखूँगी, जल्दी से काम ख़त्म करके। और एक घंटे का काम है तय लगाने का भी और प्रेस करने का भी, कल करूँगी। फिर मन नहीं किया, वैसे करना चाहती तो हो जाता, लेकिन फिर मेरा मन किया कि मैं स्वेटर ही बुन लेती हूँ ताकि इसकी वीडियो जल्दी से जल्दी आप सब तक भेज सकूँ। और आप सब में से भी जिस किसी को कार्डिगन फुल बाजू बुनना हो तो मेरे साथ साथ आप सब भी कंप्लीट कर लें। और अभी एक सैंपल भी तैयार करना है, उसकी वीडियो बनाऊंगी, फिर नीटिंग कोर्स चैनल पर उसकी डालूंगी। और नीटिंग लेसन चैनल पर जो मैंने अपनी पिंक कलर की जैकेट पहन के आप सबको दिखाई थी, उसकी जो है गले तक की जितने पार्ट हैं सब अपलोड हो गए हैं। सिर्फ गले की बुनाई का और आर्म होल की बुनाई की दो वीडियो बाकी हैं। अगर आप सबने अभी तक वीडियो नहीं देखी हैं तो नीटिंग लेसन चैनल पर वीडियो देखिए और वो सुंदर सी जैकेट अपने लिए बना लीजिए। सच में बहुत प्यारी आपकी जैकेट बनेगी। तो फ्रेंड्स अभी तो कर लेती हूँ मैं साढ़े सात बजे तक बुनाई का काम, फिर जाऊँगी किचन में, खाना बनाऊँगी, दूध गर्म करूँगी। दस बज जाएंगे किचन में ही सब काम करते करते। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। राधा स्वामी, राधे राधे, जय श्री राधे।